एक विदेशी महिला ने फेसबुक मित्र बनाकर बेटमा के युवक को लगाया लाखों रुपए का चूना। Malwa Mirror के लिए गौतमपुरा से Tony Jain की रिपोर्ट। मित्रता दिवस पर मित्रता को शर्मसार करने वाली घटना सामने आई। जहां आज पूरा देश मित्रता दिवस मना रहा है, वहीं इंदौर के समीप बेटमा के रहने वाले एक युवक को विदेशी महिला ने छह लाख रुपए का चूना लगा दिया। बेटमा निवासी अविनाश शर्मा ने शिकायत दर्ज कराई कि उसकी फेसबुक फ्रेंड ने उसे छह लाख का चूना लगा दिया और वह मित्र इंग्लैंड की रहने वाली है। इंग्लैंड में रहने वाली बेला जॉर्ज से उसकी दोस्ती होने के बाद उसने कहा कि वो भारत आने वाली है और एग्रीकल्चर सेक्टर में निवेश करना चाहती है। कुछ दिनों बाद उसका फोन आ गया कि वो भारत आ गई है और एयरपोर्ट पर फंस गई है और उसे पैसों की आवश्यकता है। महिला ने उसे अपने खाते में पैसे डालने के लिए कहा। अविनाश ने उसके बताए गए रॉयल बैंक ऑफ स्कॉटलैंड के खाते में पैसे डाल दिए। महिला ने अविनाश से करीब तीन चार बार में छह लाख रुपए अपने खाते में डलवा लिए। इसके बाद उसने अपना फोन बंद कर लिया। अविनाश ने लगातार कई बार महिला मित्र से संपर्क किया, परंतु महिला का मोबाइल बंद आया, जिसके बाद अविनाश ने इसकी शिकायत थाने में दर्ज कराई। बेटमा पुलिस अब पूरे मामले की जांच कर रही है। बेटमा थाना के जांच अधिकारी ने Malwa Mirror को बताया,
की जो महिला है बेला जॉर्ज नामक आ, बेला जॉर्ज नामक महिला ने एग्रीकल्चर विभाग में निवेश के नाम से एक यहाँ पर बेटमा निवासी है अविनाश अविनाश पिता चांद शर्मा, <clears throat> इसमें निवेश के नाम से इससे तकरीबन छः लाख रुपए छः लाख छः लाख रुपयों का अपने अकाउंट में ट्रांजैक्शन करवाकर इसके साथ में धोखाधड़ी।
अपने क्षेत्र की खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन दबाएं। चैनल पर आपके सुझाव आमंत्रित हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए।